एक गलट डिसीजन जो बैंक्वेट ओनर को रुपीज 15 करोड सका लॉस देता है आप जानना चाहते हैं ये डिसीजन क्या होता है तो इस वीडियो को एंड सक जुरू देखें और अगर आप नया बैंक्वेट खोलने की सोच रहे हैं या आपका गुण नया बैंक्वेट पोजेक्ट है तो इस वीडियो को देखना ना भूले अपने बैंक्वेट को कराते समय यह गलती कभी मत करना बैंक्वेट इंटीर को फाइनलाइस करते समय कुछ बैंक्वेट ओनर्स चंद लाखों की वन टाइम सेविंग के लिए ग्रैंड एंड एक्समूजिब बैंक्वेट इंटीर को छोड़ कर एक बेसिक या कॉमन बैंक्वेट इंटीर अपने बैंक्वेट में इस्टॉल करा लेते हैं जिसमें शीशे का, कपड़े का, फाइबर का, फैब्रिक का या नॉर्मल पेंट का यूज वाल पेपर का यूज किया जाता है क्या आप जानते हैं कि ऐसा करके बैंक्वेट ओनर्स एक बैंक्वेट इंटीर की एस्टिमेडिड लाइफ जो साथ साल की होती है इस लाइफ में पंदरा करोड का भारी नुकसान उठाते हैं यह लॉस कैसे होता है इसे जुरू समझे हर महीने बुकिंग के लिए लगबख 45 इंक्वाइरी जिया विजिट्स होती है जिसमें से बहुत प्राइज बारेनिंग और नेग्लोकेशन के बाद लगबख 10 से लेके 12 इंक्वाइरी फाइनल बुकिंग में कंवर्ट हो जाती है लेकिन किसना किसी कारण से 30 कॉस्पर्स लॉट जाते है इसका सबसे बड़ा कारण क्या है जब 90% बैंक्वेट आल्मोस्स सिमलर दिखते है तो बैंक्वेट लाइन में बहुत जादा कॉंप्टिशन पैदा होता जा रहा है इसके कारण बुकिंग कम होती है प्राइस कॉंप्टिशन फेस करना पड़ता है और लो प्राइस के बाद भी कई बाद बुकिंग नहीं हो पाती जो हर महीने 30 करस्मर लॉट गया उसमें से 20 परसंट करस्मर मतलब कि हर महीने 6 करस्मर ऐसा था या ये 6 करस्मर वो है जिने बैंक्वेट का इंटीर पसंद नहीं आया और उसने अपने फंक्शन के लिए एक ग्रैंट एंड एक्स्लूजिव बैंक्वेट को चुना और जो 90 पसंद बैंक्वेट एक जैसे दिखते हैं वो हर महीने 6 वेल्यूबल करस्मर लूज कर देते हैं अगर एक करस्मर एक फंक्शन की एवेज वेल्यू रुपीस 3 लैक्स है तो 18 लाग का लॉस बैंक्वेट ओनर को सिरफ बेसिक और कॉमन इंटियर के कारण हर मेने होता है अगर पूरे एक साल का लॉस करें तो आल्मोस रुपीस 2 करोड 16 लैक का लॉस बैंक्वेट ओनर को एक साल में होता है जो इंटियर आज बैंक्वेट ओनर अपने बैंक्वेट में इस्टॉल करा रहे हैं उसे मिनिमुम साथ साल तक बैंक्वेट में यूस किया जाता है अगर पूरे बैंक्वेट इंटियर की लाइफ में हम लॉस को कैल्कुलेट करें तो रूपीज 2.16 करोड इंटू सेवन रूपीज 15 करोड से ज्यादा का लॉस बैंक्वेट ओनर को सिर्फ इंटियर की गलस सेलेक्शन के कारण हो जाता है बैंक्वेट बिजनस एक पूरी तरह शो बिजनस है और इसमें यह भी का जाता है कि जो दिखता है वो बिखता है इसी लिए इस शो बिजनस में एक स्ट्रेटेजी जो हमेशा काम आती है वो है अपने आपको इतना सुप्रीरियल और इतना ग्रैंट बनाना जिसे देखकर करस्मर एक राइट ओ और वो खुद बुकिंग के लिए बैंक्वेट को फर्स प्रेफरेंस दे मतलब बैंक्वेट कर्स्टमर को चूज करें ना कि कर्स्टमर बैंक्वेट चूज करें अगर आप अपने बैंक्वेट को इस पिती में ला सकते हैं जहां पर आप कर्स्टमर को चूज करें तो इस कंडिशन में बैंक्वेट अपनी पूरी एक इंटीवियर की लाइफ में रूपीज 15 करोड का एक्स्टर रेविन्यू टेम इंफरस्ट्रक्चर से ले सकता है अगर आप भी अपने बैंक्वेट को बागी सभी बैंक्वेट के कंपेरिजन में क्रैंड एक्स्ट्रूजिव प्रूफ करकर खुद के लिए एक मोनोपली बिजनर्स चाते हैं जिसे देखकर कस्मल एट्रैक्ट हो और आपको बुकिंग के लिए फर्स्ट प्रेसेंस मिले तो हमारे बैंक्वेट बिजनर्स दोध एक्पर्ट से आज ही इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करें इसलिए अपने बैंक्वेट का इंटीर फाइनल करते समय अपने आप से जरूर पूछें कि आप अपने बैंक्वेट इंटीर से क्या चाते हैं थोड़े से अमाउंट की वन टाइम सेविंग या रूपीज 15 करोड का एक्सा रेविन्यू और मोनोपली बिजनर्स